हेलो class9, चलिए आज, आज हम लोगों को Climate चैप्टर का अ, आगे का पार्ट जो है क्लाइमेटिक कंट्रोल उसको पढ़ना है। देखते हैं क्लाइमेटिक कंट्रोल में क्या है। क्लाइमेटिक यानी जलवायु को कंट्रोल करने वाले कौन-कौन से फैक्टर हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। There are six major control of the climate of any place. किसी भी जगह की जलवायु जो होती है वो छा, चा, छः चीज़ों से बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है। कौन-कौन सी चीज़ें हैं? लैटिट्यूड, कि कौन से लैटिट्यूड में ये स्थित है जगह। उसके बाद एल्टीट्यूड यानी ऊंचाई, उसके बाद प्रेशर दबाव, विंड सिस्टम, कैसा विंड सिस्टम वहाँ का है, किस तरह से विंड सिस्टम प्रभावित करता है उस एरिया को। डिस्टेंस फ्रॉम द सी यानी कि समुद्र से दूरी, जिसको कॉन्टिनेंटलिटी भी कहा जाता है। ओशन करेंट, वहाँ पर वो जो इलाका है जहाँ समुद्र है वहाँ पर किस तरह के ओशन करेंट, कोल्ड या हॉट करंट बहते हैं, इसके ऊपर भी वो जलवायु निर्भर करता है। एंड रिलीफ फीचर, और रिलीफ फीचर यानी कि वहाँ पर की ज़मीन कैसी है, वो रेतीली है, मैदानी इलाका है, पहाड़ी इलाका है, रेगिस्तानी इलाका है, है ना, पठार है, क्या है, इन सब चीज़ों के ऊपर भी निर्भर करता है। Due to the curvature of the earth, आपको पता ही है कर्वेचर कहते हैं घुमाव, यानी कि अर्थ आपको पता है कि वो चपटी तो है नहीं, गोल है, ठीक है। तो उसकी कर्वेचर, उसकी, उसकी गोलाई की वजह से क्या होता है, the amount of solar energy received varies according to latitude. तो सूरज की रोशनी जो होती है किसी भी गोल चीज़ के ऊपर जब सूरज की रोशनी पड़ेगी तो क्या है, गोल चीज़ के ऊपर अगर सूरज की रोशनी पड़ेगी तो कैसे होगी, वो स्लांटिंग होगी कुछ इलाके में, कुछ में सामने होगी। तो देखिए जैसे ये सन है तो क्या होगा कि, और अर्थ जो है वो गोल है तो स्वाभाविक है, तो थोड़ी तिरछी भी है, ये भी आपको पता है, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने इसे सीधे सीधे बना दिया है। और इसमें क्या है, यहाँ से सन की रेज अगर जाएंगी तो कहीं कहीं पर तिरछी पड़ेगी, कहीं पर बिल्कुल सीधी पड़ेगी और कहीं पर बिल्कुल तिरछी पड़ेगी, है ना। यानी कि जो पोल्स एरिया है, ये दोनों पोल हैं, ये ऊपर वाला ही, ऊपर वाला नॉर्थ पोल और यहाँ साउथ पोल है। तो पोल पर क्या होगा कि सूरज की रोशनी बहुत तिरछी जाएगी, अ, नॉर्थ पोल पे भी और साउथ पोल पे भी, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, स्लांटिंग होता है। तो इसीलिए कहा गया है कि, अ, अमान-, amount of solar energy receive varies according to latitude. Latitude के अकॉर्डिंग इस जो सन रेज है वो अलग-अलग इलाके पर अलग तरह से पड़ता है।
As a result, air temperature generally decreases from the equator toward the pole. और यही कारण है कि जब हम इक्वेटर से पोल की तरफ जाते हैं तो क्या होता है कि जो टेम्परेचर है वो धीरे धीरे कम हो, होता जाता है। आपको पता ही है कि नॉर्थ और साउथ पोल बहुत ठंडे जगह हैं। As one goes from surface of the earth to the higher altitude और the atmosphere become less dense and temperature decreases. उसी तरह से जब आप धरती से यानी ज़मीन से ऊंच ऊंचाई की तरफ जाते हैं तो वहाँ पर भी जो वातावरण होता है वो थोड़ा सा कम घना हो जाता है, कम घना रहता है और इसके कारण क्या होता है, टेम्परेचर घट जाता है। इसलिए आप जब भी हिल एरिया में जाओगे, ऊंचाई पर जाओगे तो आप देखोगे वहाँ टेम्परेचर कम होता है। The hills are therefore cooler during summer और यही कारण है कि पहाड़ी इलाके गर्मी के दिनों में भी ठंडे होते हैं। The pressure and the wind system of any area depend on the latitude and altitude of the place. इसके अलावा प्रेशर और विंड सिस्टम भी उस एरिया के लैटिट्यूड यानी यानी कि जो आप देखते हो पैरेलल लाइंस जो होती हैं वो धरती की इमेजिनरी पैरेलल लाइंस और या फिर एल्टीट्यूड यानी ऊंचाई, ऐसी जगहों पर वे प्रेशर और विंड सिस्टम जो है निर्भर करता है, यानी लैटिट्यूड और एल्टीट्यूड के ऊपर भी प्रेशर और विंड सिस्टम निर्भर करता है। Thus it influences the temperature and rainfall pattern और इसके कारण हमारे एरिया में होने वाले जो होने वाला जो टेम्परेचर होता है वो और बारिश जो होती है वो उसके पैटर्न को ये प्रभावित करता है। कौन प्रभावित करता है? प्रेशर और wind system. The sea exert a moderating influence on climate. Sea समुद्र का मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस यानी कि जो मॉडरेट या मध्यम जो होता है वैसा प्रभाव होता है। यही कारण है कि आप सी बीच इलाकों में जाओगे तो देखोगे कि दिन और रात के तापमान में कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। As the distance from the sea increases, जैसे जैसे आप समुद्र से दूर जाते हो, इट्स मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस डिक्रीजेस, जो समुद्र का मॉडरेटिंग प्रभाव होता है वो कम होने लगता है। And the people experience extreme weather condition, और तब हमें एक्सट्रीम वेदर कंडीशन महसूस होता है, यानी गर्मी के दिनों में बहुत गर्म, ठंड के दिनों में बहुत ठंड। This condition is known as continentality, इसको कॉन्टिनेंटैलिटी भी कहा जाता है। Very hot during summer, continentality का मतलब होता है गर्म, गर्मी में बहुत गर्म और ठंड में बहुत ठंडा।
जैसे दिल्ली का जो तापमान है वो क्या है? कॉन्टिनेंटल Climate है है ना। यहाँ का Climate जो है कॉन्टिनेंटल Climate है। गर्मी के दिनों में बहुत गर्म और ठंडी के दिनों में बहुत ठंड होता, ठंडा होता है। Ocean currents along with the onshore wind affect the climate of the coastal area. और ओशन करंट यानी समुद्र में जो करेंट्स होती हैं अलग-अलग तरह की, वो भी पास की हवाओं को प्रभावित करती हैं और जो कि जो हवा कोस्टल एरिया यानी समुद्र के किनारे के इलाकों को भी प्रभावित करता है, वहाँ के Climate को या जलवायु को प्रभावित करता है। For example, any coastal area with a warm or cold current flowing past it will warm or cool if the winds are onshore. उदाहरण के लिए आप समझिए कि कोस्टल एरिया एक ऐसा एरिया है जहाँ पर अगर गर्म को करंट, ओशन करंट बहती है या ठंडी ओशन करंट बहती है तो क्या होता है कि वहाँ पर का जो मौसम होता है वो भी गर्म या ठंडा हो जाता है। फाइनली रिलीफ, रिलीफ यानी कि ज़मीन से ज़मीन की बनावट कैसी है। Relief too plays a major role in determining the climate of the place. Relief के कारण भी वहाँ के Climate पर असर पड़ता है। High mountains act as a barrier for the cold and hot wind. ऊँचे पहाड़ जो होते हैं वो क्या करते हैं, गर्म और ठंडी हवाओं को आने से रोकते हैं। They may also cause precipitation, इनकी वजह से बारिश भी होती है। If they are high enough and lie in the path of rain bearing winds, और अगर ये इतने ऊँचे हैं कि और उस रास्ते पर हैं जहाँ पर बारिश लाने वाली हवाएँ बहती हैं। The leeward side of the mountain remain relatively dry. Dry. तो लीवर्ड साइड और विंडवर्ड साइड, ये किसी भी पहाड़ की दो साइड्स होती हैं, एक को लीवर्ड साइड और दूसरे को विंडवर्ड साइड कहा जाता है। तो लीवर्ड साइड जो होती है वहाँ पर बारिश कम होती है। अब आप देखिए कि लीवर्ड साइड और विंडवर्ड साइड, इसको आप कैसे पहचानेंगे। तो विंडवर्ड साइड वो होता है जिधर से, जैसा आपके इसमें कहा गया चैप्टर में, कि जिधर से हवा, वो हवा जो कि बारिश लाती है वो बहती है। तो जो बारिश लाने वाली हवा इधर बहेगी तो स्वाभाविक है ये यहाँ बारिश ज़्यादा होगी। और लीवर्ड साइड है, चूँकि ये पहाड़ है तो बादल आते हैं, पहाड़ से टकराते हैं और लगभग ज़्यादातर बारिश इधर ही हो जाती है और बहुत कम बादल जो है वो इस साइड में, दूसरी पहाड़ के दूसरी साइड में जा पाते हैं। इसलिए इधर कॉम्परेटिवली बारिश कम होगी और इसलिए इसको लीवर्ड साइड कहा जाता है। और विंडवर्ड साइड वो वाला साइड जिसमें बारिश लाने वाली हवाएँ आती हैं और पहाड़ से टकराती हैं और यहाँ पर बारिश हो जाती है, यहाँ पर ज़्यादा बारिश होती है, इसलिए इसको विंडवर्ड साइड कहा जाता है। और दूसरी साइड जहाँ बारिश कम होती है उसको लीवर्ड साइड कहा जाता है।
अब देखिए फैक्टर्स अफेक्टिंग इंडियाज़ Climate. अब हमने एक जनरल अब तक पढ़ लिया था इतनी दूर, अब पढ़ेंगे भारत से संबंधित। लैटिट्यूड सबसे पहले देखेंगे फैक्टर जो कि भारत की Climate को प्रभावित करता है, उसमें है latitude. The Tropic of Cancer passes through the middle of the country from Rann of Kutch in the west to Mizoram in the east. Almost half of the country lying south to the Tropic of Cancer belong to the tropical area. All the remaining area north of the tropic lies in the subtropical area. Subtropics. Therefore, India's climate has characteristic of tropical as well as subtropical climates. अब आप इस मैप को देखिए, ये देखिए, ये क्या है? ये है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो कि भारत को दो बराबर हिस्सों में बांटता है, ठीक है। और इस एरिया को ट्रॉपिकल एरिया और इसको सब ट्रॉपिकल एरिया कहा जाता है। तो अभी जो हमने चैप्टर में पढ़ा था वो क्या पढ़ा था, चलिए एक बार फिर से देखते हैं। हमने पढ़ा कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो क्या करता है, भारत को दो बराबर हिस्सों में बांटता है। देखिए दो बराबर हिस्सों में ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जिसने भारत को दो बराबर हिस्सों में बांट दिया है। रन ऑफ कच्छ से लेकर west Mizoram in the east, और यहाँ से आप देखिए ये जो इलाका है रन ऑफ कच्छ है, यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ से चलते हुए मिज़ोरम तक आता है। ये बांग्लादेश आप मत देखिए, भारत, भारत का हिस्सा देखिए। यहाँ रन, रन ऑफ कच्छ से ये स्टार्ट होता है और भारत होते, भारत में यहाँ मिज़ोरम तक जाता है। ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो, और भारत को दो इक्वल हिस्सों में, लगभग दो इक्वल हिस्सों में बांटता है। Almost half of the country living south of the Tropic of Cancer belong to the tropical area. अभी हमने बताया आपको कि ये भारत का साउथ हिस्सा है, ये नॉर्थ हिस्सा है, ये, ये वाला हिस्सा क्या होता है, ट्रॉपिकल एरिया कहलाता है और ये सब ट्रॉपिकल एरिया कहलाता है। All the remaining area north of Tropic of Cancer lie in the subtropical. Therefore, India's climate had characteristic of tropical as well as subtropical climate. और यही कारण है कि भारत में दोनों तरह की जलवायु आपको देखने को मिलेगी, ट्रॉपिकल भी और सब ट्रॉपिकल भी। उसके बाद देखिए एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड यानी ऊंचाई। India has mountain in the north. Bharat के उत्तर में हिमालय पर्वत है, आपको पता ही है। Which have an average height of about 6000 metre, जिसमें पहाड़ों की ऊंचाई जो है लगभग 6000 मीटर तक है।
India also has vast coastal area where the maximum elevation is about thirty metre. Bharat का जो कोस्टल एरिया है वो भी काफ़ी लंबा है। कोस्टल एरिया किसको कहते हैं? जो समुद्र के किनारे का इलाका होता है। ये ये सभी के सभी, यहाँ गुजरात से स्टार्ट कीजिए, भारत का पूरा ये सारा कोस्टल एरिया है। यहाँ इधर आ जाइए पूर्व में, पूर्व में यहाँ तक बे ऑफ बंगाल तक आपको मिलेगा। ये सारा का सारा क्या है? कोस्टल एरिया है भारत का। तो भारत का कोस्टल एरिया काफ़ी लंबा है। यहाँ देखो आप, बहुत ही बहुत ही लंबा है। और बता रहे हैं कि where the maximum elevation is about thirty metre, यानी समुद्र तल से इसकी ऊंचाई जो है लगभग तीस मीटर होती है। समुद्र तल से, ये समुद्र समुद्र है ना, समुद्र तल से लगभग तीस मीटर की ऊंचाई है। और जैसे जैसे आप नॉर्थ में आओगे ऊंचाई बढ़ती जाएगी। नॉर्थ में जैसे जैसे आप पहुंचोगे ऊंचाई बढ़ती जाएगी और बिल्कुल यहाँ आ जाओगे हिमालय पर्वत है जो बहुत ही ऊंचा है। The Himalayan prevent, uh, Himalayas prevent the cold wind from Central Asia from entering into subcontinent. और आपको पता है हिमालय दुनिया की सबसे ऊंची पहाड़ियों में है। और इधर इसलिए क्या होता है कि जब उधर से जो हवाएं, ठंडी हवाएं हैं सेंट्रल एशिया से जब भारत की तरफ बहती हैं तो हिमालय पर्वत उसे रोक लेता है। It is because of these mountains that this subcontinent experience comparatively milder winter as compared to Central Asia. और यही कारण है कि सेंट्रल एशिया की तुलना में भारत का जो भारत की जो जलवायु है वहाँ पर उसमें ठंड जो होती है बहुत बहुत ज़्यादा नहीं होती सेंट्रल एशिया की तुलना में। अब हम देखेंगे pressure and wind. The climate and the associated weather condition in India are governed by the following atmospheric condition. Pressure और विंड में क्या होता है? प्रेशर एंड सरफेस विंड जो बहती हैं वो हमारे Climate को प्रभावित करती हैं। अपर एयर सर्कुलेशन यानी हवा का बहाव जो है ऊंचाई पर कैसा है। Western cyclonic disturbance and tropical cyclone ये भी हमारे Climate को प्रभावित करते हैं। India lies in the region of north easterly wind. Bharat का जो, भारत सब का जो पूरा सब कॉन्टिनेंट है वो क्या है? नॉर्थ ईस्टर्ली विंड से प्रभावित एरिया है। यहाँ पर नॉर्थ ईस्टर्ली विंड ज़्यादा बहती हैं। These wind originate from the sub tropical high pressure belt of the northern northern hemisphere. ये ये हवाएं जो होती हैं नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में बहती हैं और the blow southward get deflected to the right, uh, to the right due to Coriolis force. और वो जब और दक्षिण की तरफ आती हैं तो क्या होता है, कोरियोलिस फोर्स के कारण उन पर प्रभाव पड़ता है और वो डिफ्लेक्ट हो जाती हैं, यानी पलट जाती हैं। Move toward the equatorial low pressure area, और फिर वो धीरे धीरे करके इक्वेटर की तरफ जाने लगती हैं। Generally these wind carry little moisture, इनमें हव, इन, यहाँ, इस हवा में नमी बहुत कम होती है। As they originate and blow over land, जब वो ज़मीन के ऊपर से बहती हैं। Therefore they bring little or no rain और एक कारण है इन हवाओं की वजह से ज़्यादा बारिश नहीं होती। Hence India should have been an arid land तो इसका मतलब तो ये है कि भारत को एक सूखा इलाका होना चाहिए था but but it is not so लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों? ऐसा क्यों नहीं है? चलिए देखते। The pressure and the wind system wind condition over India is unique Bharat में का जो का जो प्रेशर एंड विंड सिस्टम है, बहुत ही अनोखा है। During winter there is a high pressure area north of Himalaya ठंड के दिनों में क्या होता है, एक हाई प्रेशर एरिया बन जाता है हिमालय के आसपास। Cold dry wind blow from the region to the low pressure area और यहाँ से ठंडी सूखी हवाएँ बहती हैं लो प्रेशर एरिया की तरफ। हवाओं का तो आप जानते ही हैं कि ऊँचे दबाव से नीचे दबाव की तरफ वो जाती हैं। Over the ocean to the south और ये बहकर साउथ में ओशन की तरफ आ जाती हैं, समुद्र की तरफ आ जाती हैं। इन समर गर्मी में क्या होता है, a low pressure area develop over interior Asia as well. Bharat मतलब एशिया के uh, अंदरूनी हिस्से में क्या होता है, एक लो प्रेशर एरिया बनता है। ओवर नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया, ये जो नॉर्थ ये जो नॉर्थ और वेस्टर्न इलाका है, यहाँ पर ये प्रेशर एरिया बनता है। Over the this causes a complete reversal of the direction of wind during summer और यही कारण है गर्मी के दिनों में हवा की का जो बहाव है बिल्कुल पलट जाता है। Air moves from high pressure area over the southern Indian Ocean और यहाँ से हवा बहकर सदर्न इंडियन ओशन की तरफ जाती है। In southern easterly direction crosses the equator और फिर वो सदर्न साउथ ईस्टर्ली डायरेक्शन में बहती हुई ओशन को क्रॉस करती हैं toward the low pressure area, crosses the equator, equator पार कर जाती हैं, turn right toward the low pressure area over the Indian continent. और फिर ये लो प्रेशर एरिया जो गर्मी के कारण यहाँ पर बन जाता है, लो प्रेशर एरिया, क्योंकि हवा गर्म होकर ऊपर चली जाती है, ये एरिया बिल्कुल खाली हो जाता है और यही कारण है कि यहाँ से हवाएँ जो हैं बड़ी तेज़ी से इस एरिया को भरने के लिए आने लग जाती हैं। These are known as south west monsoon wind. इन हवाओं को साउथ वेस्ट मानसून विंड कहा जाता है और यही क्या करती हैं, भारत में बारिश लाती हैं। These winds blow over the ocean, a warm ocean, ये गर्म समुद्र के ऊपर से बहकर आती हैं और आपको पता है समुद्र में जब पानी गर्म हो जाता है वो क्या करता है, भाप बनाता है और बादल बनते हैं। गैदर मॉइस्चर, वहाँ से ये मॉइस्चर ले लेती हैं हवाएं जो हैं वो। Bring wide spread rain over the main land of India और यही जो है क्या करते हैं, भारत के जो का जो मेन लैंड है वहाँ पर बारिश लेकर आती हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में हम भारत के सीजन्स के बारे में पढ़ेंगे। थोड़ा सा डिफ़िकल्ट आपको लग रहा होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा समझने की चीज़ नहीं है इसमें। टेक्निकल टर्म्स बहुत हैं जिसको आपको ध्यान ध्यान रखना है बस, और ज़्यादा कुछ नहीं है। इसलिए ऐसा मत समझिएगा कि बहुत ही डिफ़िकल्ट है, ये तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। आप दो चार बार इस पैराग्राफ को पढ़ेंगे तो काफ़ी हद तक, और जो मैप है उससे आप इसको रिलेट करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि दूसरे बच्चे भी इसे देख सकें। एक बार फिर से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thank you very much.